माताओ भाई और बैनों इंडिय एलाइंस के कुछ लोग रामचरीत मानस का अपमान करते हैं आप इससे सहमत है क्या और वो जनातन धर्म को कहते हैं कई सारे रोगों के साथ इसका नाम जोड़ते हैं इनका एक ही काम है तुरुष्ट्री करते हैं नितीस बाबु की सरकार कुम्बकर्ण की निंद सो रही है और उफान भरती बागमती सब को डरा रहे हैं ये जेडी और आर जेडी का जो मेल है वो तेल और पानी जैसा है वो कभी एक नहीं हो सकते मैं नितीस बाबु को कहने आया हूँ नितीस बाबु स्वार्थ कितना भी उपर हो तेल और पानी एक नहीं हो सकते माताओ भाई और बैनों इंडी एलाइंस के कुछ लोग रामचरीत मानस का अपमान करते हैं आप इससे सहमत है क्या जोर से बोले सहमत है जन्माश्मी की चुटी रद कर देते हैं आप इससे सहमत है क्या भाई बेहन के त्योहार रक्सा बंधन की चुटी रद कर देते हैं आप सहमत है क्या और वो सनातन धर्म को कहते हैं कई सारे रोगों के साथ इसका नाम जोडते हैं इनका एक ही काम है तुरुष्ट्री करण कर देते हैं मैं आज फिर से एक बार बिहार की जन्ता को कहने आया ये फिर से लालू नितिस की जोड़ी को विदान सबा में जिताया मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री नहीं बनाया तो याद रखेगा पूरा पूरा सिमान तक्षेत्र हमारा गुश पेट से भर जाएगा और बिहार के अंदर अनेक प्रकार के सवाल खड़े होंगे क्या आप चाहते हो भई कि सिमान तक्षेत्र हमारा गुश पेटियों से भर जाएगा जोड से बोलो भर जाए चाहते हो माताओ भाईओ बेहनों ये वाट बैंक की राजनिती के लिए कुछ भी करने के लिए लालू जी तयार है यहाँ पर गुंडा राज की वापसी हो चुकी है बालू माप्या घुश गए हैं सराब माप्या लोगों के मृत्यू का कारण बेन रहे हैं टाइम बम बरामद हो रहे हैं बाड की समस्या के खिलाप नितीश बाबू की सरकार कुम्बकर्ण की निंद सो रही है और उपान भरती बागमती सब को डरा रही हैं आप मानते हो कि ये जो गटबंदन सरकार है वो ये सारी चीजों का सारी चीजों का समादान ढून सकती है मानते हो भई इसका समादान एक मात्र है केंद्र में और बिहार में नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुत में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनाई जाए माता ओ भाई ओ बैनों एज जेडी और और आर जेडी का जो मेल है वो तेल और पानी जैसा है वो कभी एक नहीं हो सकते मैं नितीस बाबू को कहने आया हूँ नितीस बाबू स्वार्थ कितना भी उपर हो तेल और पानी एक नहीं हो सकते और उसमें तेल को कुछ नहीं गवाना है तेल पानी को मैला कर देता है मैला कर देता है मान कर चलना आपने प्रधान मंत्री बनने के लिए जो गटबंदन किया है वो गटबंदन आपको भी डुबाने वाला है